Good morning everyone.
Morning sir.
Today we are going to see a small topic that is money. As you have already learned about percentage and all, तो आज हम लोग बात करेंगे इस मनी पर। कुछ छोटी सी छोटी चीज़ें भी जान लीजिए और उसके बाद हम इस मनी से रिलेटेड कुछ बड़ी चीज़ जानेंगे। देखिए, मनी जो होता है, अब आप इस बात को समझिएगा कि मनी जो है वो हमारी डेली लाइफ में बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है। ठीक है, आप शॉपिंग के लिए जाते होगे तब आपको क्या चाहिए होता है? मनी। आप कहीं घूमने जा रहे हो, आपको क्या चाहिए? मनी। आप कोई बिजनेस कर रहे हो, आपको क्या चाहिए? मनी। आपको ट्यूशन पढ़ना है, क्या चाहिए? मनी। आपको स्कूल जाना है, फीस देनी है, क्या चाहिए? मनी। इन शॉर्ट, मनी हर जगह हमारा काम आता है और मनी ही हमारा मेन रोल प्ले करता है और मनी से ही हमें पता करते हैं कि हमें क्या हो रहा है, प्रॉफिट और या तो लॉस। सबको पता है इसका मीनिंग? प्रॉफिट का मतलब होता है फ़ायदा और लॉस का मतलब होता है नुकसान। ठीक है, मान लीजिए हम शॉपिंग के लिए गए और वहाँ पे हमें कोई चीज़, मान लीजिए दो दुकानें हैं फॉर एग्ज़ाम्पल, इससे समझने की कोशिश करिएगा। ये है आपकी शॉप नंबर वन और ये है आपकी शॉप नंबर टू। यहाँ पे हमें जो कोई भी चीज़ ले लीजिए, मान लीजिए शुगर ले लेते हैं, शुगर। यहाँ पे शुगर मुझे थर्टी रुपीज़ के जी मिल रहा है और यहाँ पे हमें शुगर ट्वेंटी एट रुपीज़ के जी मिल रहा है। तो किस दुकान से आप शुगर लेना पसंद करेंगे?
टू वाली।
एस टू से, दूसरी वाली दुकान से। क्यों? क्योंकि यहाँ पर हमें इससे सस्ता मिल रहा है, ट्वेंटी एट रुपीज़ सस्ता मिल रहा है मतलब पैसा बच रहा है, पैसा बच रहा है मतलब मुझे क्या हो रहा है? लॉस।
The profit.
Profit. मुझे हो रहा है प्रॉफिट, तभी हम इस शॉप पे ले रहे हैं। मान लेते हैं किसी ने, किसी बंदे ने इस शॉप से ले लिया और आप इस शॉप से लेके आए और फिर दोनों लोग कहीं रास्ते में मिले, तो आप बताओगे अरे मैं तो ट्वेंटी एट रुपीज़ में लेके आया, वो कहेगा मैं थर्टी में लेके आया। तो क्या होता है, कहेगा अरे यार मुझे तो घाटा हो गया, मैं ठग गया, आपकी भाषा में कहूँ तो, है ना। तो जो थर्टी में लेके आएगा वो कहेगा मुझे घाटा हो गया, मतलब उसको ज़्यादा कॉस्ट पड़ा, उसका लॉस हो गया। आई बात समझ में? तो profit and loss can be calculated on money, ठीक है। अब ये तो हो गई नॉर्मल एग्जांपल्स। अब मैथमेटिकल टर्म्स में कुछ बात कर लेते हैं, फिर हम मनी के बेसिक चीज़ों पे बात करेंगे। मान लीजिए एक मैंगो है, इस मैंगो को ये कोई एक बंदा है, इस मैंगो को इस बंदे ने एक मैंगो बीस रुपए का ख़रीदा, ठीक है, और बाद में वो इंसान मार्केट में गया और उसी मैंगो को उसने ट्वेंटी फाइव रुपी में बेच दिया। और यहाँ पे क्या किया था उसने, खरीदा था। दिख रहा है ना? Everyone are able to see this.
Yes, sir.
Yes sir.
Yes sir.
तो उसने बीस रुपए में ख़रीदा और मार्केट में ले जाके उसने पच्चीस रुपए में बेच दिया। तो अब बताइए इस बंदे को क्या हुआ, मुनाफा या घाटा?
Sir मुनाफा। मुनाफा प्रॉफिट।
मीन्स, हाँ, in, in words, in, in our words we can say that he gots a profit of how many rupees? Five rupees.
The five.
Five.
क्योंकि बीस में खरीदा था, पच्चीस में बेच दिया, ठीक है। अब थोड़ा सा और, और, और डीप में जाने की कोशिश करेंगे। एक शॉपकीपर है, शॉपकीपर, शॉपकीपर आपको पता है जो शॉप रहता है, शॉप पे बैठता है। एक शॉपकीपर है, उसने इलेक्ट्रिसिटी की दुकान खोली, किसकी दुकान खोली? इलेक्ट्रिसिटी की। अब शॉप जिसकी दुकान है वो भी तो कहीं से सामान अपनी दुकान में मंगाएगा, तभी तो वो अपनी शॉप पे रखेगा। आपने मार्केट्स में देखा होगा, लोग शॉप खोल के बैठे होते हैं, शॉप खोले होते हैं और उसमें ढेर सारा सामान रखा होता है। तो वो शॉप वाले भी तो कहीं से सामान लेके आते होंगे।
Yes sir.
तो मान लीजिए उस Shop में जो सामान आता है, कोई एक चीज़ की हम बात कर लेते हैं, हम बात कर लेते हैं फ़ैन की, केवल एक सिंगल आइटम की बात कर लेते हैं, फ़ैन की।
Yes sir.
वो शॉपकीपर जो फ़ैन लेके आया, जो शॉपकीपर फ़ैन लेके आया, वो उसको पड़ा वन थाउजेंड रुपीज़ का। उसके बाद वहाँ से किसी ने ख़रीदा, मान लीजिए आप गए और आपने वहाँ उस फ़ैन को पसंद किया और आपने उस फ़ैन को ख़रीदा और उस शॉपकीपर ने बताया कि वो फ़ैन है ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का, ठीक है, ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़ का। मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, अभी मैं कंफ्यूज करने वाला हूँ आपको, ठीक। ये आप हो, अब खुशी खुशी आप उस पंखे को ला रहे थे और वहीं पे आपको एक आपका कोई बहुत ख़ास दोस्त मिल गया, उसको वो फ़ैन पसंद आ गया। उसने कहा कि मुझे ये फ़ैन दे दो और फोर्टीन हंड्रेड ले लो, फोर्टीन हंड्रेड ले लो। बात समझ रहे हैं आप हमारी?
Yes sir समझ रहे हैं।
ठीक है,
वन थाउजेंड का था।
ठीक है। अब आप एक बात देखिएगा, इस शॉपकीपर ने जहाँ से ख़रीदा तो ये शॉपकीपर के लिए क्या बन जाएगा? सीपी। इसे बोलते हैं कॉस्ट प्राइस, मतलब कि जिस दाम पर हम खरीदेंगे किसी चीज़ को वो हो जाएगा कॉस्ट प्राइस हमारे लिए। हम गए, हमने कहीं से कुछ खरीदा तो वो हमारे लिए वो प्राइस जो होगा वो कॉस्ट प्राइस बन जाएगा।
और फिर अगर वही चीज़ हम किसी दूसरे को दाम देंगे तो जिस दाम पे किसी दूसरे को दे रहे हैं तब वो दाम मेरे लिए सेलिंग प्राइस बन जाएगा। दो मेन बातें, एक कॉस्ट प्राइस जिसको हम सी पी कहते हैं और एक सेलिंग प्राइस जिसको हम एस पी कहते हैं। आई बात समझ में? अभी हम इसी एग्जांपल से आपको समझाएँगे।
Yes sir.
जब हम कोई चीज़ खरीदते हैं, जैसे मार्केट में गए, हमने कोई चॉकलेट खरीदी, तो जितने की वो चॉकलेट है हमने खरीदी, तो वो चॉकलेट का दाम, चॉकलेट की कॉस्ट मेरे लिए कॉस्ट प्राइस बन जाएगी। और मान लीजिए मेरी शॉप है और मैंने वही चॉकलेट किसी को बेच दी, तो जितने में मैंने उसको सेल की वो पैसा मेरे लिए सेलिंग प्राइस बन जाएगा। आई बात समझ में?
Yes sir.
अब देखिएगा, एक शॉपकीपर ने कितने का पंखा खुद खरीदा था?
Yes.
थाउजेंड रुपीज़ का। तो शॉपकीपर के लिए थाउजेंड रुपीज़ क्या बन गया? CP,
CP sir cost
Cost price.
Cost price. और फिर उस शॉपकीपर ने वो पंखा किसको दे दिया?
cost price.
हमें दे दिया। कितने में दे दिया?
Yes sir.
Twelve hundred में।
Sir twelve.
तो ये ट्वेल्व हंड्रेड शॉपकीपर के लिए क्या बन जाएगा? Selling price.
Selling price.
और हमारे लिए ये फॉर ट्वेल्व हंड्रेड क्या बन जाएगा?
Sir cost cost price.
Cost price, क्योंकि हम खरीद रहे हैं ट्वेल्व हंड्रेड में और शॉपकीपर बेच रहा है ट्वेल्व हंड्रेड में। तो शॉपकीपर के लिए ट्वेल्व हंड्रेड सेलिंग प्राइस और हमारे लिए ट्वेल्व हंड्रेड कॉस्ट प्राइस।
Price.
ठीक, अब आगे की कहानी समझिए।
Yes sir.
आगे की कहानी में क्या था कि हमने वो पंखा अपने परम मित्र को दे दिया, बेस्ट फ्रेंड को दे दिया। कितने में दे दिया?
Sir fourteen hundred.
Sir fourteen hundred.
fourteen hundred में। तो ये फोर्टीन हंड्रेड हमारे लिए क्या बन जाएगा?
Sir selling price.
Selling price.
Price.
Very good, very good, Selling price बन जाएगा, क्योंकि हमने इसको दे दिया, बेच दिया फोर्टीन हंड्रेड में।
Selling price.
Yes sir.
और आपके दोस्त के लिए वो फोर्टीन हंड्रेड क्या बन जाएगा?
Yes. Sir cost price.
Sir cost.
Price.
Cost price. I hope आपको Cost price और सेलिंग प्राइस पता हो गया होगा कि कैसे हम पता कर लेंगे कि ये कॉस्ट प्राइस है हमारे लिए या सेलिंग प्राइस।
Cost price.
आई बात समझ में?
Yes sir.
Yes sir.
ठीक है।
Yes sir.
और अब इसी में अब देखिए, अब अब ये बात हो गई।
Yes sir.
अब हमारे पास स्पेस नहीं है तो हम बहुत छोटे छोटे में समझाने की कोशिश करेंगे, क्योंकि हम इसको इरेज नहीं कर सकते अभी। क्या होगा कि शॉपकीपर ने थाउजेंड में ख़रीदा और कितने में बेचा? ट्वेल्व हंड्रेड में। तो अब आप हमको ये बताइए कि शॉपकीपर को फ़ायदा हुआ या नुकसान?
Sir फायदा।
Sir profit.
Profit.
Sir profit.
Sir profit.
Yes yes yes,
Sir profit.
Profit.
profit of two hundred, क्योंकि उसने हज़ार रुपये में ख़रीदा था और ट्वेल्व हंड्रेड में मुझे सेल कर दिया, मतलब कि उसे टू हंड्रेड का प्रॉफिट हो गया। और बाद में हम निकले और चालाक, हमने अपने दोस्त को पहना दिया, मैंने दोस्त को दे दिया फोर्टीन हंड्रेड में, तो अब मुझे भी तो कुछ फ़ायदा हो गया, मुझे भी तो कुछ प्रॉफिट हो गया। कितना?
Sir profit. Sir profit.
Two hundred, Two hundred का प्रॉफिट हो गया।
Hundred.
आई बात समझ में?
Yes.
Yes sir.
हाँ, इसमें आप कुछ ऑब्जर्व कर रहे हो, कब प्रॉफिट हो रहा है, क्या आप ये ऑब्जर्व कर रहे हो कुछ?
Yes sir.
पहले केस में देखिए, शॉपकीपर वाले केस में शॉपकीपर ने हज़ार का ख़रीदा था और ट्वेल्व हंड्रेड का बेचा था, थाउजेंड का ख़रीदा था, ट्वेल्व हंड्रेड का बेचा था, तो उसको फ़ायदा हो गया। आपने ट्वेल्व हंड्रेड का ख़रीदा था, फोर्टीन हंड्रेड का बेचा, तो आपको फ़ायदा हो गया। मतलब क्या चीज़ बड़ी है तो फ़ायदा हो रहा है।
Yes sir.
SP बड़ा है, जब भी एसपी बड़ा होगा, एसपी बड़ा, देखो सीपी कितना है थाउजेंड और यहाँ पे एसपी कितना है ट्वेल्व हंड्रेड, तो एसपी बड़ा है, फ़ायदा हो गया। दूसरे केस में देखिए, आप अगले केस में सीपी आपका ट्वेल्व हंड्रेड था, एसपी आपका फोर्टीन हंड्रेड था, तो आपको फ़ायदा हो गया। आ रही बात समझ में? इन शॉर्ट अगर हम कहें तो एसपी हमेशा बड़ा होगा सीपी से, तभी हमें क्या होगा, प्रॉफिट होगा। और जब सीपी छोटा होगा और एसपी, हाँ, सीपी बड़ा होगा एसपी छोटा होगा, तब हमें क्या होगा, लॉस होगा।
Loss.
ठीक है, अब आप इसको एग्जाम्पल से फिर से समझने की कोशिश करिए। ये दो बंदे हैं और ये यहाँ पर एक, मैं बहुत छोटा सा एग्जाम्पल चॉकलेट का ले लेता हूँ, आपके लिए चॉकलेट बना देता हूँ। ठीक, अब आप ये मानिए इस बंदे ने ये चॉकलेट दस रुपये में ख़रीदी और आपको इसने बीस रुपये में बेच दी, बीस रुपये में बेच दी। तो ये हो गया सेलिंग प्राइस और ये हो गया कॉस्ट प्राइस। देखिए सेलिंग प्राइस बड़ा है ट्वेंटी Rupees, तो प्रॉफिट हो रहा है, और सीपी छोटा है तो छोटा रहने दो, एसपी बड़ा है तो प्रॉफिट हो गया।
Price.
और यहीं पे, यहीं पे आप मान लीजिए कि इसने जो चॉकलेट खरीदी वो वन हंड्रेड टेन की खरीदी होती और ट्वेंटी की वो बेच देता, तो उसको क्या फ़ायदा होता?
Yes.
प्रॉफिट होता,
The loss.
Sir not.
loss होता। तो इसमें देखिए एस, S P जो है वो छोटा है, सी पी जो है वो बड़ा है।
Loss.
आई बात समझ में? तभी तो उसको लॉस हो रहा है।
Yes sir.
मतलब कि जब भी सीपी बड़ा होगा एसपी छोटा होगा तो हमेशा उसको लॉस होगा। और जब जब आपका सीपी, जब जब आपका एसपी बड़ा होगा सीपी छोटा होगा, तब तब आपको प्रॉफिट होगा। आ गई इतनी बात समझ में?
Yes sir.
Yes sir.
अब हम प्रॉफिट लॉस क्लियरली समझ चुके हैं, तो अब हम कुछ बेसिक्स बात पे जाएँगे। बेसिक्स मैं मतलब मनी में जो बेसिक होता है वो होता है ऐड, सब्ट्रैक्ट, मल्टीप्लाई, डिवाइड। आप सबने डेसिमल बहुत अच्छे से पढ़ रखा है, तो ये आपके लिए बहुत इजी होने वाला है। बस आपको रुपीस का ध्यान देना है, यूनिट का ध्यान देना है। मान लीजिए आपसे कहा गया rupees fourteen point two five and rupees two hundred two point one zero add कर दीजिए, ऐड कर दीजिए। तो आप क्या करोगे? आप सबसे पहले two hundred two point one zero लिखोगे या जो भी लिखना है, पॉइंट के नीचे पॉइंट लगाओगे, इधर फोर्टीन है तो वन फोर और इधर फिफ्टीन है तो वन फाइव, इसके नीचे ज़ीरो से फिल कर लोगे और ऐड कर दोगे five two point six one two rupees, rupees two hundred sixteen point two five. समझ में आई बात?
Yes sir.
हाँ, तो ऐसे हमारा मनी ऐड होगा और ऐसे ही मनी हमारा सब्ट्रैक्ट होगा, जैसे कि हम डेसिमल में करते थे।
Yes sir.
In the same manner money में भी हमें सब कुछ करना है, ऐड भी करना है, सब्ट्रैक्ट भी करना है, मल्टीप्लाई भी करना है और डिवाइड भी करना है। I hope this is clear to everyone कि ठीक है, जैसे एकदम सिंपली ऐड करना है और सब्ट्रैक्ट करना है।
Yes sir.
चलिए एक क्वेश्चन हम आपको देते हैं, फिर हम प्रॉफिट लॉस की दोबारा से क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। कुछ क्वेश्चंस यहाँ पे करते हैं, मैं देता हूँ क्वेश्चन आपको। Rupees five three seven six four point seven five and six three five four point four five, subtract करना है इसको, फटाक से सब्ट्रैक्ट करिए। अब आप देखिए पहले लिखा हुआ है fifty three thousand seven hundred sixty four और फिर लिखा हुआ है six thousand three hundred fifty four. तो ऑब्वियस सी बात है छोटा कौन है, six thousand three hundred fifty four, तो ये नीचे लिखा जाएगा, तो बड़ा वाला ऊपर लिख लेते हैं five three seven six four point seven five, छोटा वाला नीचे लिख लेते हैं six, yes six three five four, yes five four, subtract कर दीजिए, फाइव फाइव ज़ीरो गया, सेवन में फोर थ्री हो गया, पॉइंट फोर फोर माइनस करेंगे ज़ीरो हो जाएगा, सिक्स में फाइव को माइनस करेंगे वन हो जाएगा, सेवन में थ्री को माइनस करेंगे फोर हो जाएगा।
Sir subtract करना है। sir subtract करना है।
नाउ थ्री से सिक्स को माइनस नहीं किया जा सकता, तो क्या करेंगे हम, बोरो करेंगे, ये हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन में सिक्स को माइनस कर दीजिए सेवन हो जाएगा, और यहाँ क्या बचेगा, फोर बचेगा, ये फोर आप नीचे उतार लीजिए, देखिए आपका आंसर आ गया। यहाँ आप रुपीज़ लगा दीजिए, so simple, four seven four one zero point three zero. Match your answers, is this your answer coming?
Sir done. Sir correct.
हाँ, so this is very simple. Adding, subtracting, multiplying and dividing in money is very simple. You can solve as you have already studied about de- decimals. Okay, so we will talk in our next class about profit and loss concepts questions.